Hey guys, this is Sartak and you are watching Modex Chayki YouTube channel So guys, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि अगर आप एक market में monitor को buy करने जाते हो तो आपके बास generally दो options देखने को मिलते हैं या तो आप जा सकते हो यार IPS panel की monitor के साथ या फिर आप जा सकते हो TN panel के monitor के साथ दोनों ही monitors के अपने कुछ advantages और disadvantages होते हैं तो इस वीडियो में इसी चीज़ के बारे में बात करेंगे कि आपके हिसाब से आपको कौन से पैनल के monitor के साथ जाना चाहिए तो इस वीडियो में इसी चीज़ के बारे में बात करेंगे तो चलिए जोस्तों फटावट से वीडियो को हम शुरू करते हैं तो मेरे चाहिंग को बात कर जाती है PC related content के बारे में तो अगर आप लोग अब इंटरेस्ट है इनी सब चीज़ों में तो बिंदास करो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार उस खुबसूरत से लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को ग्रे कलर का और साथ में दाओ उस पहले एकन को ताकि मैं फ्यूचर में जो भी नहीं ऐसी कमाल की वीडियो आप लोग के लिए लेके आऊँगा मिल जाएगी आप लोग को उसकी instant notification तो गाईज अब हम फटाफट से बात करते हैं अपने दोनों ही पैनल टेकनोलजी इसके बारे में बहुत जादा डीप में नहीं जाऊँगा नहीं तो आप यार बहुत जादा कन्फ्यूज हो जाओगे कि ये सब क्या चल रहा है ठीक है काफी जादा basic तरीके से आप लोग को समझाने की पूरी-पूरी कोशिश करूँगा तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे IPS पैनल टेकनोलजी के monitors के बारे में देखो भी जो IPS पैनल होते हैं उसके अंदर जो सबसे जादा खास बात होती है वो होती है यार कि इसके अंदर जो हमें color reproduction होता है वो बहुती जादा बहतरीन देखने को मिलता है जो इसकी overall color accuracy होती है वो काफी जादा अच्छी होती है display overall हमारी काफी जादा crisp और sharp देखने को मिलती है और जो सबसे जादा इसका main selling point होता है IPS टेकनोलजी के display का वो होता है यार इसका viewing angles viewing angles यार बहुती जादा अच्छे होते है मतलब अगर आप अपने monitor को कितने भी जादा extreme level कितने भी जादा extreme angle से उसको देखने कोशिश करोगे तो भी आप अपने monitor को देख पाऊगे अगर एक group में आप लोग बैठे और आपके सामने monitor रखा हुआ है तो जो बिलकुल extreme level पे उस monitor के जो बंदा बैठा हुआ वो भी इस monitor को काफी जादा crisp तरीके से देख पाएगा उसको बिलकुल भी color fading के issue देखने को नहीं मिलेंगे और overall जितने भी panel आज की डिट में इस market के अंदर exist करते हैं उसके अंदर IPS panel के जो color reproduction है मतलब जो overall इसकी display quality होती है वो IPS panel की सबसे ज़्यादा best बताई जाती है अब जो IPS panel है उसका सबसे बड़ा drawback होता है जिसकी विज़े से gamers जादा नहीं जाता है IPS panel के साथ वो होता है कि यार इसका जो response time होता है वो as low as आप लोगो 4 millisecond तक का ही जा सकते हो आप उसके नीचे नहीं जा सकते हैं अगर आप देखो 1 millisecond 2 millisecond तक के response time तो वो आप लोगो IPS monitor के अंदर achieve करने बहुत ही ज़्यादा है difficult होते है कुछ ही ऐसे बहुती rare monitors है जिसके साथ आप IPS panel के साथ होते हुए 1 millisecond के response time को touch कर सकते हो बट वो शायद freezing या फिर g-sync वगएरा को enabled करने के बाद ही हो पाता है यही एक reason है जिसके वज़े से gamers जादा IPS panel technology वाने monitor के साथ नहीं जाते हैं लेकिन आप लोग को इसके अंदर higher refresh rate वगएरा सब मिल जाता है resolution भी आप काफी जादा high तक जा सकते हो 144Hz या फिर 240Hz के आप लोग को IPS panel वाले monitors देखने को मिल जाएंगे और साथी साथ आप लोग को 4K resolution तक के monitors देखने को मिल जाएंगे IPS technology के अंदर दोस्तों बात करते हैं हमारे TN panel वाले monitors के बारे में देखो भी जो TN panel वाले monitors होते हैं उसके अंदर जो सबसे बड़ा drawback होता है वो होता है यारे उनकी viewing angles viewing angles हमें बहुती जादा मतलब pathetic तक देखने को मिल जाते हैं अगर आप सस्ते budget के अंदर TN panel वाले monitors के साथ जाओगे तो आप लोगो जो viewing angles है वो बहुती जादा बुरे देखने को मिलेंगे TN panels भी अच्छे आते हैं और उसके अंदर भी बुरी quality भी होती है जो चातर सस्ते वाले TN panels होते हैं उसके अंदर हमको लोगों को बहुत जादा बेकार वाला TN panel देखने को मिलता है अगर आप थोड़ा सब इसको tilt कर दोगे तो आप लोगो color fitting बहुत जादा देखने को मिलेंगे as compared to IPS panel IPS panel के अंदर तो बाई मतलब viewing angles बहुत जादा बहतरीन होते हैं बट TN panel के अंदर यही एक बहुत बड़ी problem है जो color reproduction है वो भी काफी जादा आप लोगो ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा मतलब उतना जादा अच्छा नहीं जितना IPS panel का होता है color reproduction ठीक है बस TN panel के साबसे आप लोगो ओकेश देखने को मिल जाता है और साथी साथ आप लोगो अगर मैं बता हूँ जो सबसे बड़ा इसका main कारान होता है जिसकी वज़से सारे gamers यहार TN panel के monitors को buy करना पसंद करते हैं वो होता है इसका response time response time आप इसके अंदर as low as 1 millisecond तक का achieve कर सकते हो बहुत ही जादा easily और साथी साथ आप लोगों को इसके अंदर higher refresh rate तो मिली जाता है और साथी साथ आप लोगो 4K resolution तक इसके अंदर देखने को मिल जाता है आप दोस्तों बात आती है कि आपको कौन सा buy करना चाहिए आपके हिसाब से कि आप लोगों को जाना चाहिए TN panel वाले monitor के साथ या फिर जाना चाहिए IPS panel वाले monitors के साथ तो देखो वाई इस चीज़ का answer करने से पहले मैं एक चीज़ और बताना चाहतो कभी काफी सारे लोग मिरको comment section में बोलते हैं एक VA panel वाले monitors भी आते हैं तो VA panel एक ऐसी technology निकल के आई थी सामने जिसके अंदर दोनों ही पैनल के advantages को लेके वो बनाया गया था मतलब VA panel के अंदर आप लोगों को IPS panel के जो viewing angles और color reproduction वो देखने को मिल जाता है और साती साथ आप लोगो 1 millisecond यानि काफी जादा कम response time आप लोगो देखने को मिल जाता है VA panel के अंदर पाऊंगो शायद उससे भी कम ही होंगे VA panel का जो use है वो इतना जादा widely नहीं हो पा रहा है मुझे नहीं पता क्यों नहीं हो पा रहा है बट उसके monitors इतना जादा wide तरीके से market के अंदर available नहीं है और साती साथ मैं आप लोगो बता तो VA panel के अंदर कुछ लोग ऐसा कहते हैं मै फट आफट से बापस आजाते है हमारे main question के तरफ कि आप लोगो कौन से monitor के साथ जाना है IPS panel वाले monitor के साथ या फिर TN पैनल वाले monitor के साथ तो देखो फिल डिपेंट करता है कि आपको क्या काम करना है अगर आपको सिर्फ और सिर्फ gaming से ही मतलब है और बहुती जादा serious अप जिसको करना है productivity वाला काम वीडियो एडिटिंग वाला काम है या फिर अगर Photoshop चलाना है तो तो भाई TN पैनल वाले monitor के साथ की तरफ देखना भी मत जैसे कि मैं हूँ एक productivity वाला काम करने वाला बंदा हो सारी वीडियो एडिट करनी होती है तो उसके लिए monitor मेरे पीछे रख सकते हो और बहुत ही ज्यादा अच्छी हो जाएगी वैसे मैं तो यह मानता हूं कि शायद ही आप लोगों बहुत ही ज्यादा माइनर ही difference देखने हो मिलेगा IPS पैनल की गेमिंग के अंदर और TN पैनल की गेमिंग के अंदर तो आपके उपर डिपेंड करता ही तो सब कुछ म मैंने आप ही लोगों के लिए उपर छोड़ दिया अगर आपको चार मिली सेगंड का response बहुत ज्यादा लगता है तो आप चले जाओ यार TN पैनल वाले मोनिटर के साथ लेकिन अगर आपको लगता है कि मेरे लिए तो color reproduction बहुत बढ़ी एक priority है मैं colors मेरे को काफी ज्याद अच्छे चाहिए और मेरे को viewing angles भी अपने मोनिटर के अंदर काफी ज्याद अच्छे चाहिए तो आप चले जाओ यार IPS पैनल वाले मोनिटर के साथ कोई बुराई नहीं है उसके अंदर भी gaming काफी ज्याद अच्छी हो जाती है और जितने भी बहतरीन से बहतरीन मोनिटर आ आती है तो वीडियो को जबर से यार लाइक करें अभी भी सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब करो डैट सेट फॉर नहों गाईज आइल कैच यो इन दे नेक्स वान